नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashwani_Pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। हाल ही में इंटरनेशनल Monetary Fund ने 15.6 बिलियन का लोन अप्रूव किया है Ukraine के लिए। अब आप कहोगे Ukraine तो वॉर में है और इंटरनेशनल Monetary Fund का तो ये नियम है कि कोई भी कंट्री अगर वॉर में है तो उसको वो लोन नहीं देने वाली, लेकिन ये रूल था, ये रूल तोड़ा जा चुका है। इस रूल को तोड़ने में सबसे बड़ा हाथ USA का है। अब इसका पूरा गेम समझते हैं। सवा तीन बिलियन डॉलर मांग रहा है srilanka पिछले एक साल से, अब जाके अप्रूव हुआ है, जो कि इंडिया ने बहुत ज़्यादा मेहनत करी है उसको लोन दिलवाने में तब। लेकिन Ukraine को लोन मिल गया, तत्काल मिल गया, पिछले हफ्ते तक वो एलिजिबल नहीं था, लेकिन अचानक से उसको लोन भी मिल गया। कैसे मिल गया? उसके पीछे मेन गेम है USA का। इंटरनेशनल Monetary Fund उन लोगों द्वारा होल्ड किया जाता है जो सबसे ज़्यादा उसमें डोनेशन देते हैं, मतलब जिन कंट्री का शेयर उसमें ज़्यादा है वो कंट्री उसको कंट्रोल करती हैं। अब इसमें अगर देखा जाए टॉप कंट्रीज़ का नाम, USA जो है वो 16.50% डोनेशन देता है, जापान 6.14% और चाइना 6.8%, जर्मनी 5.31% और फ्रांस 4.3%। यानी अगर देखा जाए इसमें तो USA, जापान, जर्मनी, फ्रांस ये सब एक मेजोरिटी में आते हैं। लेकिन इसका वोट काउंट कैसे होता है, ये एकदम से बायस्ड है और एकदम से ये कोई डेमोक्रेटिक तरीका नहीं है। इसका जो वीटो है या इसका जो रूल है वो चेंज करने का पावर उसी कंट्री के पास होगा जो 85% वोटर्स को अपने फेवर में कर लेगी। अब आप ध्यान से देखो इसको, 85% वोटर्स तभी फेवर में आएंगे जब 85% शेयर धारक इसके उस फेवर में जाएं, क्योंकि हर एक परसेंट का एक वोट बनता है। तो USA अकेला 16.50% जब होल्ड करता है तो 85 बचेगा ही नहीं, वो तो 83.5% ही बच रहा है। तो इसका मतलब अल्टीमेटली जो इसका सुपर पावर है वो USA है। तो USA जब चाहता है तब वीटो कर देता है कोई भी नियम में। इस वजह से USA ने इस रूल बुक को दोबारा से रिटर्न कर दी और Ukraine को एलिजिबल बना दिया कि वो 15.6 बिलियन डॉलर का लोन पा जाए, जबकि ये बिल्कुल भी रूल के हिसाब से नहीं होना चाहिए। कोई भी कंट्री अगर वॉर में है तो उससे IMF लोन कभी नहीं देगा, क्योंकि IMF का सीधा सा कहना है कि अगर हम देखते हैं पोटेंशियल आपकी इकोनॉमी में तभी हम आपको पैसा दे रहे हैं, अदरवाइज हम नहीं देने वाले। लेकिन ऐसा हो चुका है और ये सिर्फ इसलिए किया गया है क्योंकि वो एक वेस्टर्न कंट्री है Ukraine, वो यूएस और यूरोपीय यूनियन की अलाइज कंट्री है। रही बात srilanka की, जो ग्लोबल साउथ की कंट्री है जिसको इंडिया सपोर्ट करता है, उसको एक साल लग गया सवा तीन बिलियन डॉलर लोन लेने में, और वहीं Ukraine को एक हफ्ते में लोन मिल गया। पूरा रूल चेंज कर दिया गया यूएस के द्वारा, क्योंकि 16.50% का वो शेयर धारक है और 85% चाहिए। अगर कोई वीटो करना चाहे तो वीटो कोई कर नहीं सकता है। USA 16.50% होल्ड करता है तो 85% किसी का इकट्ठा ही नहीं होगा, क्योंकि 16.50% वो अकेले लेकर बैठा है, तो इसका मतलब है 85 पूरा ही नहीं होगा, साढ़े तिरासी रह जाएगा। इस वजह से USA और USA के अलाइज जब चाहते हैं तब जो करना चाहते हैं कर देते हैं। इसमें इंडिया, Russia और चाइना का भी शेयर होता है, लेकिन फिलहाल के लिए ये अप्रूव हो चुका है, रूल दोबारा रिटर्न हो चुका है और अब Ukraine को साढ़े पंद्रह बिलियन डॉलर मिल जाएगा। इस तरह से यूएस लिटरली इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन का दुरुपयोग करता है अपने अलाइज के लिए, उनका सपोर्ट करने के लिए, वाइट पीपल को स्पेशली मान्यता देने के लिए या वाइट पीपल को प्रिविलेज देने के लिए, क्योंकि srilanka वाले क्या इंसान नहीं है, उनको नहीं मिलना चाहिए था, लेकिन नहीं मिला। इंडिया ने बहुत ज़्यादा मदद करी है srilanka की, इवन दो कि IMF से भी लोन दिलवाने में इंडिया एक क्रिटिकल रोल निभा रहा था, तब जाके उसे सवा तीन बिलियन डॉलर मिला है और वही Ukraine को साढ़े पंद्रह बिलियन डॉलर मिल गया एक हफ्ते के अंदर।